हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी बनने वाला white sauce white sauce pasta. ये बहुत ही टेस्टी बनने वाला और रेस्टोरेंट स्टाइल में आज मैं आप इसे बनाने वाली हूँ और बहुत ही परफेक्ट और बहुत ही यम्मी लगता है। सभी को बहुत पसंद आने वाली ये रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। तो आप इसे फॉलो ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। इससे पहले आप cooking with Nuzhat को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए बनाने स्टार्ट करते हैं। ये मैंने एक लीटर पानी ले लिया है और पानी में एक चम्मच मैंने नमक डाल दिया है। दो से तीन ड्रॉप मैंने ऑयल डाला है। इसे अच्छे से बॉयल हो जाने देंगे। अब मैंने इसमें एक कप पास्ता ले लिया है और इसे पास्ते को इसमें डाल देंगे और इसे एक बार चला देंगे अच्छे से और इसे अच्छे से बॉयल होने देंगे। और देखिए इसे डालते ही इससे इसका स्टार्च निकलने लगा है। ये देखिए वाइट वाइट सा नज़र आ रहा है तो ये इसका स्टार्च निकलना शुरू हो गया है। अब मैं इसे बीच बीच में एक दो बार और चला दूँगी और इसे कैसे पता चलेगा हमारा पास्ता तैयार हो गया तो मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ। ये देखिए एट्टी परसेंट तक की ये पक गया है, बट पूरा नहीं पका है। तो मैं इसे इस तरीके से चेक करूँगी। इसमें देखिए एक वाइट सा रिंग ऐसा दिख रहा है तो इसके मतलब अभी हमारा बीस परसेंट रह गया है। तो बस हम इसी स्टेज पर रहने देंगे। अब इसे हम एक छन्नी में छान लेंगे और अब इसके ऊपर ठंडा पानी डाल देंगे, क्योंकि ये गर्म है, हीट में ये अपना हाँ, और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। तो इसका हीट का हम प्रोसेस कम करने के लिए तो हम इसमें ठंडा पानी ज़रूर डालेंगे। ठंडा पानी से एक बार अच्छे से इसे वॉश कर लेंगे और इसका स्टार्च सारा निकाल देंगे। अब इसे रख देते हैं एक साइड में। इसे बहुत ज़्यादा मत पकाइएगा, बहुत यम नहीं तो फिर बहुत मैसी सा हो जाता है, फिर वो अच्छा नहीं लगता। फिर जब हम सॉस में पकाएंगे तो बहुत ज़्यादा ये गल जाएगा। तो अब मैंने इसमें एक कप दूध ले लिया है, इसे वाइट सॉस बनानी है। तो अब मैंने इसमें दो दो टीस्पून मैंने मैदा ले लिया है, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है क्योंकि इसमें कोई लम्स नहीं रहना चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है। और अब मैंने इसमें वन टीस्पून ऑरिगेनो ले लिया है और इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है वाइट सॉस में, इसे ज़रूर डालिएगा। और हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें काली मिर्च का पाउडर डाला है और इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मिक्स करने के बाद में अब हम इसमें हाफ़ कप मैंने इसमें क्रीम डाल दी है। और अगर आपके पास क्रीम ना हो तो आप घर की मलाई भी डाल दे सकते हैं। और मैंने इसे तीन से चार मायोनीज़ डाल दी है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने एक कढ़ाई रख दी है चूल्हे पे और इसमें मैंने तीन टीस्पून मैंने बटर डाल दिया है। बटर ही आप इसमें इस्तेमाल कीजिएगा क्योंकि इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है बटर से। तो आप चाहें तो इसमें आधा ऑयल और आधा बटर भी डाल सकते हैं, बट मैं इसमें पूरा बटर डाल रही हूँ। और बटर को अच्छे से मेल्ट हो जाने देंगे। अब इसमें क्या डालना है मुझे, बटर अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब मैंने इसमें लहसुन डाला है। जी हाँ, लहसुन हमें बहुत सारा भर कर डालना है क्योंकि इससे इसमें लहसुन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो मैंने ये एक पूरा लहसुन का गांठ ले ली थी, इसे बारीक बारीक मैंने काट लिया है और इसे इसमें डाल देंगे। और इसे मुझे ज़्यादा गोल्डन ब्राउन भी नहीं करना है, सिर्फ इसे सौते करना है। बस इसका फ्लेवर अच्छा सा आना चाहिए और कच्चापन इसका निकल जाना चाहिए, बस इस बात का ध्यान रखना है। हमें हर सब्ज़ी का सिर्फ कच्चापन निकालना है, इसे पकाना या गलाना नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और ये देखिए मैंने अच्छे से सौते कर लिया है इसमें। अब मैंने इसमें एक प्याज ले लिया था, इसे भी मैंने बारीक बारीक काट लिया है, इसे भी अच्छे से सौते कर लेंगे। और आपके पास जो भी सब्जियां हों वो आप इसमें डाल सकते हैं, क्योंकि हम इसमें बहुत सारी सब्जियां डालेंगे तो इससे और भी अच्छा फ्लेवर आएगा। और बच्चे अक्सर सब्जियां नहीं खाते हैं तो इस तरीके से सारी सब्जियों का पौष्टिक भी उन्हें पहुंच जाएगा। तो अब मैंने इसमें आधे कटोरी खीरा ले लिया है, खीरे को भी मिक्स करा है। और आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, बट मेरे यहाँ बच्चों को बहुत पसंद है तो मैं इसमें खीरा ज़रूर डालती हूँ और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और ये मैंने इसमें दो से तीन हरी मिर्च ले ली थी, इसे भी बारीक काट लिया, इसे भी अच्छे से सौते कर लेंगे। और सब्जियों को थोड़ा थोड़ा खड़ा ही रखेंगे, जिससे हमारे जब मुंह में चम्स आएंगे ना तो वो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। मैंने एक टमाटर ले लिया है, इसे भी बारीक बारीक काट लिया है और इसे भी डाल के अच्छे से सौते करेंगे। और फ्लेम लो ही रखें, बहुत हाई फ्लेम में इसे नहीं करेंगे, इस बात का ध्यान रखना है। और ये देखिए इसे भी सौते कर लिया। मैंने एक कटोरी इसमें शिमला मिर्च ले ली है, इसे भी डाल देना है और इसे भी अच्छे से सौते कर लेंगे। आप अपने पसंद में इसमें बहुत सारी सब्जियां डाल सकते हैं, यानी कि कॉर्न डाल सकते हैं, आप इसमें बीन भी डाल सकते हैं, आपके पास जो भी अच्छी लगे सब्जियां आप वो डाल सकते हैं। बट मेरे पास अभी इसी वक्त यही सब्जियां थी तो मैंने ये सब्जियां डाल दी और मैंने अब इसमें नमक डाल दिया है। नमक आप टेस्ट के अनुसार डालिए, क्योंकि हमने माइक्रो जब बॉयल करे थे पास्ता तब भी हमने नमक डाला था, इस बात का ध्यान रखना है। और ये देखिए क्रंचीपन इसमें बरकरार है। अब मैंने इसमें क्या करना है, अब मैंने जो सॉस बनाया था ना वाइट सॉस, वो इसमें डाल देंगे और इसमें थोड़ा सा पानी बर्तन में डालकर इसे भी अच्छे से खंगाल कर डाल देंगे, क्योंकि हमें वेस्ट नहीं करना है कोई चीज़ को भी। अब हम इसे विस्कर की सहायता से इस तरीके से मिक्स करेंगे, क्योंकि हमें इसमें कोई लम्स या गुठली नहीं चाहिए। और अच्छे से इसे पकने देंगे, क्योंकि हमें मैदे को भी अच्छे से पकाना है, उसमें कोई कच्चापन ना रहे, इस बात का ध्यान रखना है। अच्छे से एक बॉयल आ जाएगा।
मैंने हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स भी इसमें डाल दिया है।
और ये देखिए बहुत अच्छे से सॉस गाढ़ी होने लगी है और बहुत ही अच्छे से खुशबू भी आने लगी है। और ये देखिए हमारी सॉस तैयार हो गई है। अब मैंने जो माइक्रो जो हमने पास्ता बॉयल किया था अब वो मैं इसमें डाल देंगे। और ये देखिए बहुत अच्छे से हम इसमें मिक्स कर लेंगे।
और ये देखिए इसकी कोटिंग देखिए कितनी अच्छी सी परफेक्ट सी कोटिंग आ रही है। हर पास्ते पे ये कोट हो रहा है और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी बनने वाला ये हमारा sauce, pasta sauce, white sauce तैयार होने वाला है। और ये देखिए कितने अच्छे से मिक्स हो गया है। और मैंने इसे एक मिनट तक ही इसी तरीके से थोड़ा सा और पका लेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना परफेक्ट लग रहा है, कितना अच्छा यम्मी लग रहा है। और इसी तरीके से देखिए हमारा ये तैयार हो गया है। अब मैंने इसमें थोड़ा सा चीज़ डाल दिया है ग्रेट कर कर। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, बट इससे थोड़ा सा फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और बच्चों को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है, तो बस मैं इसलिए डाल रही हूँ। और ये देखिए हमारा वाइट सॉस पास्ता तैयार हो गया है। और फ्रेंड देखिए मेरी आवाज़ बहुत गड़बड़ लग रही है क्योंकि तबीयत नहीं ठीक है, तो आप प्लीज़ इसे थोड़ा सा इग्नोर कर दीजिएगा। और अब मैंने इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है, फ्रेश हरा धनिया, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हमारी ये वाइट सॉस पास्ता तैयार हो गया है सर्व करने के लिए। चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ सर्व कर कर। और ये देखिए इसका टेक्सचर देखिए कितना परफेक्ट आया है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में एकदम जूसी सा, एकदम पर जूसी सा, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट सा, एकदम क्रीमी सा, बहुत ही टेक्सचर आप देखकर ही आपके मुंह में पानी आ रहा होगा ना, बहुत ही यम्मी सा बना हुआ है हमारा ये वाइट सॉस पास्ता। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और हमें फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये कैसा लगा। मैंने इसमें थोड़ा सा हल्का सा चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल कर दिया है और मैंने ये थोड़ा सा ऑरिगेनो थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दिया, इससे इसका लुक बहुत ही अच्छा आता है देखने में। और अब मैंने थोड़ा सा इसमें चीज़ डाल दिया है और ये हमारा वाइट सॉस पास्ता तैयार है खाना सर्व करने के लिए। आप लोग इसे बनाइए, एंजॉय कीजिए और हमें फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये कैसा लगा। और आप हमें प्लीज़ अपने कमेंट्स अच्छे अच्छे ज़रूर करते रहा करिए और हमें सपोर्ट कीजिए और हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे हमारी जो भी वीडियो आएगी वो आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी, वो भी फ्री में। और आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और अपनी दुआओं में याद रखिए, मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ में। Bye, take care, thanks for watching और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Bye bye.